नमस्कार विद्यार्थियों, हमने पिछले वीडियो में महाराणा कुंभा के प्रारंभिक जीवन, महाराणा की प्रारंभिक कठिनाइयों और उनका अंत उन्होंने किस प्रकार किया तथा राजपूत राज्यों के साथ महाराणा कुंभा के संबंध कैसे थे, आ, इनके बारे में चर्चा की। आज के वीडियो में हम महाराणा कुंभा के मालवा के शासकों तथा गुजरात के शासकों के बारे में, शासकों के साथ संबंधों के बारे में चर्चा करेंगे और साथ ही महाराणा कुंभा की सांस्कृतिक उपलब्धियों के बारे में भी विस्तृत चर्चा करेंगे। विद्यार्थियों, मेवाड़ व मांडू संबंधों की बात करें तो मेवाड़ के दक्षिण में मालवा का राज्य था, जहां मुस्लिम शासक सुल्तान महमूद खिलजी का शासन था। तेरह चौदह सौ पैंतीस ईस्वी में मालवा के शासक होशंग शाह की मृत्यु हो जाती है और उसके एक मंत्री महमूद खिलजी ने शासन पर अधिकार कर लिया। मृतक सुल्तान होशंग शाह का जो पुत्र उमर खां था वो सहायता की आशा में महाराणा कुंभा के पास आया। महाराणा कुंभा ने उसे सैन्य सहायता प्रदान की, जिसकी सहायता से उमर खां मालवा के एक भाग सारंगपुर पर अधिकार करने में सफल रहा। उमर खां द्वारा सारंगपुर पर अधिकार कर लेने से जो उमर खां ने कुंभा के सहयोग से सारंगपुर पर अधिकार कर लिया था, इससे महमूद खिलजी महाराणा कुंभा का शत्रु हो गया, महाराणा कुंभा के विरुद्ध हो गया। मालवा से संघर्ष का जो दूसरा कारण था, महाराणा कुंभा का मालवा से संघर्ष का दूसरा कारण वो था चाचा और मेहरा, जिन्होंने महाराणा मोकल जो कि कुंभा के पिता थे, उनकी हत्या की थी चाचा और मेहरा ने। उनका साथी जो महपा पंवार था, उस जो कि मांडू के सुल्तान के राज्य में आकर आश्रय पा रहा था, उसको लौटाने के लिए जब महाराणा ने महमूद खिलजी को पत्र लिखा तो उत्तर में महमूद खिलजी ने अपने शरणागत को भेजना स्वीकार नहीं किया। तीसरा कारण है दोनों राज्यों का आपस में पड़ोसी होना तथा दोनों ही शासकों महाराणा कुंभा और महमूद खिलजी दोनों ही शासकों की अपनी राज्यों की सीमाओं का विस्तार करने की जो महत्वाकांक्षा थी, इन तीन कारणों से मेवाड़ और मांडू अर्थात मालवा के मध्य संघर्ष अति आवश्यक हो गया, अवश्यंभावी हो गया। चौदह सौ सैंतीस ईस्वी में महाराणा कुंभा ने मालवा पर जोरदार आक्रमण किया। दोनों पक्षों का सारंगपुर के पास भीषण मुकाबला हुआ, जिसमें महमूद खिलजी को परास्त होकर भागना पड़ा।
विद्यार्थियों याद रखना है, सारंगपुर का युद्ध किन के बीच हुआ? महाराणा कुंभा और महमूद खिलजी के बीच। कब हुआ? चौदह सौ सैंतीस ईस्वी में। और कौन विजयी हुआ? महाराणा कुंभा। कुंभलगढ़ प्रशस्ति के अनुसार, जो कि महाराणा कुंभा के समय की कुंभलगढ़ प्रशस्ति है, उसके अनुसार सारंगपुर में महाराणा ने असंख्य मुसलमान स्त्रियों को बंदी बनाया और नगर को जलाया। भागती हुई शत्रु सेना का मांडू तक पीछा किया, जिसके फलस्वरूप मा-, मालवा का जो सुल्तान है महमूद खिलजी, उसको बंदी बनाया गया और उसे चित्तौड़ लाया गया। इस विजय, जो कि सारंगपुर की विजय है, इस विजय के उपलक्ष्य में आ, महाराणा ने अपने आराध्य देव विष्णु के निमित्त चित्तौड़ के किले में विशाल कीर्ति स्तंभ, जिसको विजय स्तंभ भी कहा जाता है, इस विजय स्तंभ का निर्माण कराया। महत्वपूर्ण फैक्ट है विद्यार्थियों प्रतियोगी परीक्षाओं की दृष्टि से कि विजय स्तंभ का निर्माण महाराणा कुंभा ने किस विजय के उपलक्ष्य में कराया, तो सारंगपुर के युद्ध की विजय जो कि चौदह सौ सैंतीस ईस्वी में हुई थी, उसके उपलक्ष्य में महाराणा कुंभा ने विजय स्तंभ बनवाया था। और कहाँ बनवाया? ये चित्तौड़ के दुर्ग में बनवाया। जो विजय स्तंभ है इसके बारे में थोड़ी चर्चा कर लेते हैं। विजय स्तंभ अथवा कीर्ति स्तंभ चौदह सौ चालीस ईस्वी में इसका निर्माण कार्य शुरू हुआ और चौदह सौ अड़तालीस ईस्वी में ये बनकर पूर्ण हो गया। जो विजय स्तंभ है इसकी जो अगर हम ऊंचाई की बात करें तो विजय स्तंभ की जो ऊंचाई है वो एक सौ बाईस फीट है और ये नौ मंजिला इमारत है। संपूर्ण विजय स्तंभ हिंदू देवी देवताओं की अद्वितीय मूर्तियों एवं हिंदू शैली के अलंकरण से सुशोभित है। जो विजय स्तंभ पर जो मूर्तियां हैं उन मूर्तियों की प्रमुख विशेषता यह है कि प्रत्येक मूर्ति के नीचे उनके नाम भी लिख दिए गए हैं। इसे भारतीय मूर्ति कला का विश्वकोश कहा जाता है। विजय स्तंभ की जो तीसरी मंजिल है उस पर अल्लाह शब्द अंकित है। स्तंभ का निर्माण है वो सूत्रधार जेता और उसके पुत्र नापा, पोमा व पुंजा की देखरेख में किया गया है। महत्वपूर्ण है कि निर्माण किन की देखरेख में हुआ? जेता, उसके पुत्र नापा, पोमा व पुंजा की देखरेख में। कीर्ति स्तंभ पर जो प्रशस्ति लिखी गई है उस प्रशस्ति के रचयिता कौन है? तो उस प्रशस्ति के रचयिता कवि अत्रि, जो कि जोटिंग भट्ट या कीर्तिमान केशव का पुत्र था कवि अत्रि, उन्होंने कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति लिखना शुरू की, परंतु बीच में ही कवि अत्रि का निधन हो गया। तो उसके कारण प्रशस्ति को उसके पुत्र कवि महेश या महेश्वर ने पूर्ण किया। लगभग छः महीने तक हमने पढ़ा था कि कुंभलगढ़ प्रशस्ति के अनुसार महाराणा कुंभा ने महमूद खिलजी को कैद कर लिया था। तो छः महीने तक कैद रखने के बाद महमूद को पारितोषिक से प्रसन्न कर अपने राज्य में लौटाने के लिए स्वतंत्र कर दिया गया। कुछ इतिहासकार महमूद को कैद कर छोड़ने की घटना पर संदेह प्रकट करते हैं, क्योंकि इसका उल्लेख न तो समसामयिक मुस्लिम इतिहासकारों ने किया है और न ही फरिश्ता ने ही। अबुल फजल ने इस संपूर्ण घटना का उल्लेख अपनी पुस्तक में किया है, जिसकी पुष्टि नैणसीरी ख्यात में होती है। परंतु इसी आधार इसी तर्क के आधार पर कि मुस्लिम इतिहासकारों ने इसका उल्लेख नहीं किया है और इस आधार पर महमूद की हार या उसे मुक्त करने पर संदेह करना ठीक नहीं। गोपीनाथ शर्मा का कहना है कि यह हमेशा आवश्यक नहीं कि मुस्लिम इतिहासकार जब किसी घटना को लिखे तभी उसकी मान्यता हो, क्योंकि अबुल फजल ने अपनी घटना अपनी पुस्तक में इस संपूर्ण घटना का उल्लेख किया है और उसकी पुष्टि नैणसी की ख्यात में भी होती है और नैणसी ख्यात का जो वर्णन है किसी न किसी परंपरागत मान्यता पर आधारित है। महाराणा कुंभा द्वारा शत्रु को इस प्रकार स्वतंत्र छोड़ देने की नीति की कुछ इतिहासकारों ने आ, है, जैसे कुछ इतिहासकारों जैसे कर्नल जेम्स टोड, पंडित गौरीशंकर ओझा, हरविलास शारदा आदि ने आलोचना की है। वहीं डॉक्टर गोपीनाथ शर्मा कुंभा के इस निर्णय को आत्मघाती नीति न कहकर आत्म अभिमान की संवर्धक नीति बताकर इसको सही ठहराते हुए कारण बताते हैं कि मालवा चित्तौड़ से अधिक दूर स्थित होने के कारण उस पर लंबे समय तक शासन बनाए रखना अत्यधिक कठिन था। सुल्तान महमूद शाह खिलजी चौदह सौ सैंतीस की अपनी जो पहली पराजय थी सारंगपुर के युद्ध में उस पहली पराजय का बदला लेने के लिए लगभग छः वर्ष बाद अर्थात चौदह सौ तैंतालीस ईस्वी में बड़ी सेना के साथ, बड़ी तैयारी के साथ मेवाड़ पर आक्रमण करने के लिए आया। उसने कुंभलगढ़ को घेरने का प्रयत्न किया, जिसमें उसको असफलता मिली। राजपूतों ने कुंभलगढ़ के दरवाजे के नीचे बाण माता के मंदिर में अपने प्रथम मोर्चे की व्यवस्था कर रखी थी और उस मोर्चे का जो नेतृत्व है वो दीप सिंह कर रहा था। सुल्तान ने अपनी पूर्ण शक्ति का प्रयोग इस मोर्चे के विरुद्ध लगा दिया परिणाम स्वरूप सात दिन संघर्ष के बाद दीप सिंह और उसके साथियों के मारे जाने पर मंदिर पर आक्रमणकारियों का कब्जा हो गया। उसे जो सुल्तान था उसको इस मोर्चे को तोड़ने में इतनी हानि उठानी पड़ी कि उसने जो बाण माता का जो मंदिर है उस मंदिर को नष्ट भ्रष्ट कर दिया और मूर्ति को तोड़कर उसके टुकड़ों को कसाईयों को मांस तोड़ने के उपयोग में लाने हेतु दे दिया। नंदी की मूर्ति का चूना पकाकर राजपूतों को पान में खिलाया। यहाँ से मांडू की फौजें चित्तौड़ लेने चली, परंतु मांडू की फौजों को अर्थात महमूद खिलजी को असफलता हाथ लगी। वर्षा ऋतु आ जाने से मेवाड़ जैसे पहाड़ी भाग में आक्रमण करना कठिन समझकर महमूद खिलजी वापस अपनी राजधानी मांडू लौट गया। लौटती हुई फौज का महाराणा द्वारा पीछा किया जाता है, जिसमें दोनों पक्षों को हानि उठानी पड़ी। तीन वर्ष पश्चात पश्चात अर्थात सन चौदह सौ छियालीस ईस्वी में सुल्तान ने मांडलगढ़ के किले को लेने के अभिप्राय से कूच किया। बनास नदी पार करने पर महाराणा और मांडू की फौजों में मुठभेड़ें हुई, परंतु खिलजी की फौजें मांडलगढ़ के किले को न ले सकी। दोनों में संधि हो गई और सेना लेकर सुल्तान अजमेर की ओर आगे बढ़ गया। लौटते हुए उसने फिर से चित्तौड़ लेने का प्रयत्न किया, परंतु फिर से उसे विफलता हाथ लगी। चौदह सौ छप्पन ईस्वी में फिर महमूद ने मांडलगढ़ पर आक्रमण किया, जि, जिसे राणा ने दस लाख टंके देकर टाल दिया। ऐसा फरिश्ता का कहना है। फरिश्ता के वर्णन के अनुसार महमूद ने लगभग पाँच बार मेवाड़ पर आक्रमण किए और प्रत्येक बार महाराणा ने सोना और टंके देकर उसे वापस लौटा दिया। डॉक्टर ओझा इन सभी आक्रमणों में महमूद की पराजय बताते हैं और लिखते हैं कि ऐसे मुस्लिम पराजय के उल्लेख में मुसलमान लेखक बहुधा इसी प्रकार की शैली का अवलंबन किया करते हैं। डॉक्टर गोपीनाथ शर्मा के अनुसार महमूद की मेवाड़ आक्रमण में इस अर्थ में पराजय थी कि वह कुंभलगढ़, चित्तौड़ और मांडलगढ़ को लेने में प्रत्येक बार असफल रहा। यदि उसे सफलता कहा जाए तो वह आसपास के भागों में लूट का माल बटोरने में बटोरने मात्र में थी। प्रत्येक बार सोना देकर सेना को लौटाने का जो वर्णन फरिश्ता ने दिया है वो अतिशयोक्तिपूर्ण है। इन अभियानों में मेवाड़ की एक इंच भूमि की भी हानि नहीं हुई। यह महाराणा के सैन्य संगठन का प्रमाण है। अब हम मेवाड़ और गुजरात संबंधों के बारे में बात कर लेते हैं। महाराणा कुंभा के मेवाड़ का शासन ग्रहण करते समय जो गुजरात का जो शासक था वो अहमद शाह था। चौदह सौ बयालीस ईस्वी में अहमद शाह की मृत्यु हो गई और उसके बाद मोहम्मद शाह द्वितीय सुल्तान बना। चौदह सौ इक्यावन में महमूद शाह का भी, मोहम्मद शाह का भी देहांत हो जाता और कुतुबुद्दीन गुजरात का सुल्तान बना। चौदह सौ उनसठ ईस्वी में कुतुबुद्दीन की मृत्यु के बाद महमूद बेगड़ा अगला शासक बना। गुजरात मेवाड़ संघर्ष के कारण, महाराणा कुंभा के समय गुजरात मेवाड़ संघर्ष क्यों रहा, क्यों हुआ, उसके कारणों के बारे में बात करें तो महाराणा मोकल के समय से ही गुजरात और मेवाड़ के बीच संघर्ष चला आ रहा था। गुजरात का शासक अपने प्रभाव क्षेत्र को विस्तारित करने के लिए उत्साहित था। मेवाड़ और मांडू की जो सतत युद्ध स्थिति है उसने इस युद्ध स्थिति ने उसे इस ओर अधिक आकर्षित कर दिया। और तीसरा कारण है सिरोही और नागौर की राजनीतिक स्थिति। चौदह सौ छप्पन में नागौर के शासक फिरोज खां का देहांत हो जाता है और उसका पुत्र समस खां नागौर का शासक बना, परंतु उसे हराकर उसका जो छोटा भाई मुजाहिद खां था उसने नागौर पर अधिकार कर लिया। समस खां कुंभा की मदद से फिर से नागौर का स्वामी बन गया। कुछ शर्तों के आधार पर कुंभा ने समस खां की मदद की और समस खां नागौर का शासक बन गया। वहीं मुजाहिद खां भागकर मालवा के सुल्तान की शरण में चला जाता है। शासक बनते ही समस खां ने कुंभा से संबंध विच्छेद कर लिए और उसकी शर्त के प्रतिकूल कुंभा ने समस खां को नागौर दुर्ग की किलेबंदी न करने की शर्त पर सहायता दी थी, परंतु समस खां ने नागौर के किले की मरम्मत करना शुरू कर दी। महाराणा ने समस खां को सबक सिखाने हेतु नागौर पर चढ़ाई कर दी। समस खां ने गुजरात के सुल्तान कुतुबुद्दीन की शरण ली, जिसने अपनी पुत्री का विवाह समस खां से कर अपनी सेना नागौर भेजी, परंतु समस खां की हार होती है और नागौर पर मेवाड़ का अधिकार स्थापित हो जाता है। गुजरात के सुल्तान कुतुबुद्दीन को अपनी सेना की हार की सूचना जब मिलती है तो वह स्वयं चित्तौड़ की तरफ चला, परंतु मार्ग में सिरोही के देवड़ा शासक सहसमल ने उससे महाराणा से आबू दिलाने की प्रार्थना की। इस पर सुल्तान कुतुबुद्दीन ने अपने सेनापति मलिक सहबान को आबू भेजा और स्वयं चित्तौड़ जाने की बजाय कुंभलगढ़ की ओर निकल गया। आबू में सुल्तान के सेनापति की पराजय का समाचार जब सुल्तान सुनता है तो वो सुल्तान गुजरात लौट जाता है। चंपानेर की संधि महत्वपूर्ण है विद्यार्थियों, प्रतियोगी परीक्षाओं की दृष्टि से। संधि कब हुई? चौदह सौ छप्पन ईस्वी में हुई। किन किन के बीच हुई? तो जब गुजरात का जो शासक कुतुबुद्दीन था वो कुंभलगढ़ से अहमदाबाद लौट रहा था तो मांडू के शासक महमूद खिलजी का सेनानायक ताज खां उसके पास पहुंचा और कहा कि मांडू और गुजरात की संयुक्त शक्ति मिलकर मेवाड़ पर हमला करे तो मेवाड़ को जीता जा सकता है। इसी उद्देश्य को लेकर मांडू वे गुजरात के मध्य चंपानेर की संधि हुई। चंपानेर की संधि किनके बीच हुई? मांडू अथवा मालवा वे गुजरात के मध्य हुई और कब हुई? चौदह सौ छप्पन ईस्वी में हुई। संधि के तहत मेवाड़ का जो दक्षिणी भाग है वो गुजरात में और मेवाड़ का खास भाग तथा अहिरवाड़ा मांडू में सम्मिलित करने की योजना थी। दोनों सेनाओं ने अलग अलग दिशा अलग अलग दिशा से मेवाड़ पर आक्रमण किया। कुतुब शाह चित्तौड़ के लिए चला और मार्ग में आबू पर अधिकार कर आगे बढ़ा। वहीं महमूद खिलजी मालवा की तरफ से राणा के राज्य में घुसा। फरिश्ता के अनुसार दोनों सेनाओं से राणा को हारना पड़ा और उन्हें विपुल धनराशि देकर विदा करना पड़ा। वहीं कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति में राणा द्वारा दोनों सुल्तानों की सेनाओं का मंथन किया जाना लिखा है, जिससे स्पष्ट है कि पहले की भांति लूट खसोट कर सुल्तानों की सेनाएँ लौट गई। रसिक प्रिया में भी सुल्तानों को राणा द्वारा हराए जाना लिखा है। डॉक्टर गोपीनाथ शर्मा के मत अनुसार संभवतः चंपानेर के अहदनामे के अनुसार बंटवारे में एक दूसरे के प्रति संदेह की संभावना होने से सुल्तानों की सेनाएँ बिना किसी विशेष युद्ध के लौट गई हो। तारीख अल्फी में लिखा है कि कुतुबुद्दीन ने राणा से अपनी शर्तें तय कर ली और महमूद को अपने तौर से राणा से संधि करने के लिए अकेला छोड़ दिया। विवश होकर चौदह सौ उनसाठ ईस्वी में महमूद को मांडू लौटना पड़ा। इस प्रकार गुजरात का सुल्तान कुतुबुद्दीन मेवाड़ को पराजित नहीं कर सका और चौदह सौ उनसाठ ईस्वी में उसकी मृत्यु हो गई। विद्यार्थियों, अब हम महाराणा कुंभा की सांस्कृतिक उपलब्धियों के बारे में चर्चा कर लेते हैं। कुंभा और स्थापत्य। स्थापत्य के अंतर्गत सर्वप्रथम दुर्ग स्थापत्य के बारे में बात करें तो कवि राजा श्यामलदास के अनुसार मेवाड़ के चौरासी दुर्गों में से बत्तीस दुर्गों का निर्माण महाराणा कुंभा ने करवाया। किनके अनुसार? कवि राजा श्यामलदास का कहना है, जो इन्होंने अपना वीर विनोद ग्रंथ लिखा, उस वीर विनोद ग्रंथ में लिखा हुआ है कि मेवाड़ के चौरासी दुर्गों में से बत्तीस दुर्ग कुंभा ने बनवाए। इनके द्वारा निर्मित प्रमुख दुर्ग है कुंभलमेर या कुंभलगढ़ का दुर्ग, बसंती या बसंतगढ़ का दुर्ग सिरोही, मचान का दुर्ग जो कि मेरों को नियंत्रण में रखने हेतु बनवाया गया था, कोलन और बदनौर के पास बैराट का दुर्ग तथा भोमट क्षेत्र में भी अनेक दुर्गों का निर्माण महाराणा कुंभा ने करवाया और इन दुर्गों का निर्माण भीलों की शक्ति को अंकुश भीलों की शक्ति पर अंकुश रखने हेतु किया गया। इन सभी दुर्गों के निर्माण से मेवाड़ की पश्चिमी, उत्तरी और दक्षिणी सीमा सुरक्षित हो गई। महाराणा कुंभा ने पुराने दुर्गों का जीर्णोद्धार भी करवाया। अचलगढ़ दुर्ग जो कि आबू में परमारों द्वारा निर्मित था, उस दुर्ग का पुनर्निर्माण भी महाराणा कुंभा ने करवाया तथा चित्तौड़ दुर्ग को सात द्वारों से घेर कर, सात द्वारों से एक ओर से सुरक्षित कर कई बुर्जों का निर्माण भी कुंभा ने करवाया।
कुंभलगढ़ दुर्ग की बात करें तो कुंभलगढ़ दुर्ग का निर्माण कुंभा ने अपनी पत्नी कुंभल देवी की स्मृति में करवाया था। इसका निर्माण चौदह सौ तैंतालीस ईस्वी में शुरू हुआ और चौदह सौ उनसाठ ईस्वी में कुंभलगढ़ का निर्माण कार्य पूर्ण हुआ। कुंभलगढ़ दुर्ग का प्रमुख शिल्पी मंडन था। दुर्ग के सबसे ऊँचे भाग पर कुंभा ने अपना निवास बनाया था और उस आ, को कटारगढ़ कटारगढ़ के नाम से पुकारा जाता है। कटारगढ़ जो दुर्ग है, जो कि कुंभलगढ़ के अंतर्गत ही महाराणा कुंभा का निवास स्थान है, उसको मेवाड़ की आंख भी कहा जाता है ऊँचे भाग पर होने के कारण। गढ़ का जो प्रमुख प्रवेश द्वार है वो हनुमान पोल है, जहाँ महाराणा द्वारा स्थापित हनुमान की मूर्ति है। अन्य द्वार कुंभलगढ़ के वो विजय पोल, औरट पोल और हल्ला पोल आदि है। महाराणा कुंभा द्वारा निर्मित मंदिरों की बात करें तो डॉक्टर डी आर भंडारकर का कहना है कि कुंभा ने मंदिरों के निर्माण में भी सुरक्षा और धार्मिक भावना का सामंजस्य उपस्थित कर एक नूतन चेतना को जन्म दिया। कुंभा द्वारा निर्मित मंदिरों में कुंभ स्वामी या कुंभ श्याम कुंभा श्याम जी का मंदिर और श्रृंगार चंवरी का मंदिर चित्तौड़, मीरा मंदिर एकलिंग जी में, कुशाल माता का मंदिर बदनौर भीलवाड़ा में, रणकपुर का मंदिर जो कि पाली में है। रणकपुर के जैन मंदिरों का निर्माण महाराणा कुंभा के शासनकाल में चौदह सौ उनचालीस ईस्वी में एक जैन श्रेष्ठी धर्णक जो कि कुंभा का मंत्री था, धर्णक ने करवाया था। और रणकपुर के चौ इन चौमुखा मंदिरों का निर्माण, इस चौमुखा मंदिर का निर्माण धर्णक ने देवपाक नामक शिल्पी के निर्देशन में आ, किया था। एकलिंग जी के मंदिर जो कि मूल मंदिर है उसमें एक विशाल मंडप और तोरण का निर्माण भी कुंभा द्वारा किया किया गया। चित्तौड़, कुंभलगढ़ और अचलगढ़ के प्रत्येक दुर्ग में कुंभा स्वामी के मंदिर महाराणा कुंभा के द्वारा बनवाए गए। कुंभा का विद्यानुराग, अब हम कुंभा के विद्यानुराग के बारे में अध्ययन कर लेते हैं। महाराणा कुंभा न केवल वीर, युद्ध कुशल और स्थापत्य प्रेमी ही थे, बल्कि एक विद्वान और विद्यानुरागी शासक थे। महाराणा कुंभा कवि, नाटककार, टीकाकार तथा संगीताचार्य भी थे। एकलिंग महात्म्य से विदित होता है कि वे वेद, स्मृति, मीमांसा, उपनिषद, व्याकरण, राजनीति और साहित्य में बड़ा निपुण था। कुंभा द्वारा रचित संगीत ग्रंथ, तीन संगीत ग्रंथ कुंभा के द्वारा रचित है, संगीत राज, संगीत मीमांसा और सूड प्रबंध। महत्वपूर्ण है विद्यार्थियों, याद रखना है, प्रतियोगी परीक्षाओं की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण है। संगीत कला के व्यापक ज्ञान के कारण कुंभा को अभिनव भरताचार्य की उपाधि दी गई थी।
कुंभा ने आ, कुछ टीकाएँ भी लिखी थी, जिनमें चंडी शतक की टीका, गीत गोविंद की रसिक प्रिया नामक टीका और संगीत रत्नाकर की टीका। रसिक प्रिया का पूरक ग्रंथ सुधा प्रबंध भी कुंभा की रचना बताई जाती है। कामराज रत्तिसार नामक ग्रंथ कामशास्त्र पर कुंभा ने लिखा। महाराष्ट्री कर्नाट कर्नाटी अर्थात कंकड़ कन्नड़ संस्कृत और मेवाड़ी भाषा लिखने का अच्छा अभ्यास कुंभा को था, जो उसके द्वारा रचित चार नाटकों से प्रमाणित होता है। महाराणा कुंभा ने कितने नाटक लिखे थे? चार नाटक लिखे थे। विद्वानों और कलाकारों का आश्रयदाता। महाराणा कुंभा विद्वानों और कलाकारों के भी आश्रयदाता थे। इनका जो प्रसिद्ध शिल्पी था वो मंडन था और मंडन ने कुछ ग्रंथों की रचना की थी, जिनमें देवमूर्ति प्रकरण, प्रसाद मंडन, राजवल्लभ, रूप मंडन, वास्तु मंडप मंडन, वास्तुशास्त्र, कोदंड मंडन, वेद मंडन और सगुन मंडन प्रमुख ग्रंथ हैं। जो प्रसाद मंडन है वो भवन, दुर्ग तथा स्थापत्य कला से संबंधित है। राजवल्लभ शिल्प शास्त्र पर आधारित है। रूप मंडन मूर्ति कला पर आधारित है। कोदंड मंडन धनुष विद्या से संबंधित है। वेद मंडन आयुर्वेद से संबंधित है तथा सगुन मंडन ज्योतिष विद्या से संबंधित ग्रंथ है। मंडन के भाई नाथा द्वारा रचित ग्रंथ वास्तु मंजरी है। मंडन मंडन का जो पुत्र था गोविंद, उसके द्वारा रचित तीन ग्रंथ है, उदार धोरणी, कलानिधि और द्वार दीपिका। कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति की रचना कवि अत्रि और महेश कवि ने की थी। कवि अत्रि ने कीर्ति स्तंभ लिख, प्रशस्ति लिखनी शुरू की और इसकी मृत्यु के बाद इसके पुत्र महेश ने इसको पूर्ण किया। कवि अत्रि काव्यशास्त्र का आलोचक भी था। अन्य दरबारी विद्वानों की बात करें तो कान्हा व्यास, जिसने एकलिंग महात्म्य ग्रंथ की रचना की, ये कुंभा का वेतनी कवि था। इस एकलिंग महात्म्य ग्रंथ दो भागों में है। प्रारंभिक जो भाग है वो कुंभा द्वारा रचित है तथा दूसरे भाग की रचना कर्ण व्यास द्वारा की गई। कुंभा के दरबारी विद्वानों में अगर जैन जैन विद्वानों की बात करें तो सोम सुंदर, मुनि सुंदर, जयचंद सूरी, सोमदेव, भूमन सुंदर सूरी, सुंदर सूरी, माणिक्य तथा सुंदर गणी इत्यादि जैन विद्वान थे, जिन्होंने धर्म और काव्य ग्रंथों की रचना की। कुंभा के संगीत गुरु सारंग व्यास थे तथा चित्रकला गुरु जैनाचार्य हीरा हीरानंद थे। कुंभा की जो पुत्री थी रामाबाई, वो भी बड़ी विदुषी थी और वो संगीत शास्त्र की ज्ञाता थी। जावर के शिलालेख में रमाबाई को वागीश्वरी की उपाधि दी गई है।
वागीश्वरी की उपाधि जावर के शिलालेख में वर्णित है, जो कि कुंभा की पुत्री रमाबाई की है। महाराणा कुंभा वीणा बजाने में अति निपुण थे। कुंभा की उपाधियों के बारे में बात करें तो कीर्ति स्तंभ तथा कुंभलगढ़ प्रशस्ति से इन उपाधियों की जानकारी मिलती है। महाराणा कुंभा की उपाधियां प्रमुख इस प्रकार है। महाराजाधिराज, राय रायन, राणो रासो। राणो रासो की उपाधि साहित्यकारों का आश्रयदाता होने के कारण है। महाराणा राजगुरु राजगुरु राजनीतिक सिद्धांतों में दक्ष होने के कारण, दान गुरु महान दानी होने के कारण, हाल गुरु पहाड़ी दुर्गों का स्वामी होने के कारण, परम गुरु अपने समय का सर्वोच्च शासक होने के कारण। रसिक प्रिया में जो कुंभा की उपाधियां मिलती है वो है छाप गुरु अर्थात छापामार युद्ध पद्धति में पारंगत, नरपति, अश्वपति, गणपति। ये उपाधियां कुंभा के पास विशाल सेना का, कुंभा विशाल सेना का स्वामी था। इन, इनका अभिप्राय है इन उपाधियों का। अन्य उपाधियां राव राय, टोडरमल, सेल गुरु इत्यादि। लगभग कुंभा ने 108 उपाधियां धारण की थी, ऐसा कहा जाता है। महाराणा कुंभा की मृत्यु, कुंभा के जो अंतिम दिन है वो रुग्ण अवस्था में गुजरे। अंतिम दिनों में कुंभा को उन्माद नामक उन्माद रोग हो गया और उनका जो अंतिम अधिकांश जो समय था वो मामादेव मंदिर के निकटवर्ती जलाशय पर कुंभा ने बिताया। चौदह सौ अड़सठ ईस्वी में मामादेव मंदिर के निकट, जो मामादेव मंदिर कुंभलगढ़ दुर्ग में है, उस मंदिर के निकट तालाब के तट पर भगवत भक्ति में लीन कुंभा की चौदह सौ अड़सठ ईस्वी में कुंभा के बड़े पुत्र उदयकरण अर्थात उदा ने हत्या कर दी। कुंभा के व्यक्तित्व के संबंध में कर्नल टोड ने लिखा है कि उसमें महाराणा हमीर की शक्ति, लाखा का कला प्रेम और वह प्रतिभा थी जिसने घग्गर के तट पर फिर से मेवाड़ के झंडे को स्थापित कर स्थायी प्रतिष्ठा अर्जित की थी। हरविलास शारदा ने भी महाराणा की मुक्त कंठ से प्रशंसा करते हुए लिखा है कि कुंभा एक महान शासक, महान सेनाध्यक्ष, महान निर्माता और वरिष्ठ विद्वान थे। उनके विचार से महाराणा राजस्थानी ही नहीं भारतीय शासकों में भी अग्रणी थे। तो विद्यार्थियों, हमने आज महाराणा कुंभा के बारे में, इन महाराणा कुंभा के समय मालवा और मेवाड़ संबंधों, मालवा मेवाड़ और गुजरात संबंधों तथा कुंभा की सांस्कृतिक उपलब्धियों पर प्रकाश डाला। आज का वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। धन्यवाद।